मेरे घनिष्ठ मित्रों, नमस्कार। फ्रेंड्स, आज की शुरुआत मैं एक बहुत ही छोटे से प्रश्न से कर रहा हूँ, बहुत ही सरल किंतु बहुत ही उम्दा प्रश्न। और कुल मिलाकर प्रश्न यह है कि क्या आप हीमानी बुन्देला को जानते हैं? चलिए, हो सकता है कि इसके बारे में आपको थोड़े से भ्रम की स्थिति से गुजरना पड़े, तो मैं फिर से एक दूसरे का नाम ले रहा हूँ। क्या आप अवनी लेखरा को जानते हैं? हो सकता है कि अवनी लेखरा का नाम आपके लिए थोड़ा सा अनजाना सा हो, लेकिन अगर आप अखबार पढ़ रहे होंगे और न्यूज़ में थोड़ा भी इंटरेस्ट होगा या स्पोर्ट्स में आप थोड़ी सी भी रुचि रखते हैं तो डेफिनेटली अवनी लेखरा को भी जानते होंगे। लेकिन जहाँ तक मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि हीमानी बुन्देला को तो आप डेफिनेटली जान ही रहे होंगे। जी हाँ, वही हीमानी बुन्देला जो पिछले दो दिनों से कौन बनेगा करोड़पति में आ रही है। अब आपके दिमाग में बिल्कुल उनका चित्र उभर आया होगा, उनकी तस्वीर उभर आई होगी। हीमानी बुन्देला, जिन्होंने अभी कौन बनेगा करोड़पति के अंतर्गत एक करोड़ रुपए जीते हैं। यदि आपने वो प्रोग्राम फ्रेंड्स नहीं देखा हो तो प्लीज एक बार जरूर आप उस प्रोग्राम को देखिए, और प्रोग्राम के रूप में उस प्रोग्राम को मत देखिए, उसको आप एक तरह से जिंदगी जीने के जो तरीके हो सकते हैं उस रूप में देखिए, मन की जो ताकत हो सकती है उस रूप में देखिए। जिंदगी में जिसे हम हार और जीत कहते हैं उसके बारे में आपको क्या फार्मूला वहाँ से मिल रहा है उस रूप में देखिए। दोस्तों, हीमानी बुन्देला, और आप पाएँगे, आप उनके जो उनसे जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उन प्रश्नों पर गौर कीजिए कि कितने कठिन कठिन प्रश्न थे, और सबसे बड़ी बात यह है कि उन प्रश्नों के वो जवाब दे रही हैं और बहुत ऊंचाई तक तो वो बिना किसी सहायता के पहुँच गई हैं। उनकी छोटी छोटी चीजों को आप मार्क करने की कोशिश कीजिएगा, उनके बोलने का अंदाज, उनके चेहरे के हाव भाव, उनके ज्ञान का स्तर, अपने काम के प्रति उनकी निष्ठा, अपने परिवार से उनका लगाव, इन सारी बातों को आप गौर कीजिएगा, तभी आप संपूर्णता में कुछ हासिल कर पाएँगे। अदरवाइज तो फिर आप सामान्य तरीके से उसे देखकर, सुनकर, समझकर और छोड़ देंगे, और फिर वो हमारी ज़िंदगी के लिए कुछ ज़्यादा काम की बात रह नहीं जाती, क्योंकि हमने उसे बहुत ही सामान्य तौर पर लिया है। आप देखिए कि किस तरीके से वो स्कूल में पढ़ाती हैं और मैथ्स पढ़ाती हैं और साइंस भी थोड़ा बहुत देख लेती हैं, और बच्चों को किस तरीके से वो पढ़ाने के लिए नए नए उपाय ढूंढती हैं, कितने प्रेम से पढ़ाती हैं। और मैथ्स के कुछ फार्मूले तो जब वो अमिताभ बच्चन जी को बताने लगी तो इस तरह से बताने लगी जैसे अमिताभ बच्चन जी उनके स्टूडेंट हों। Oh good, oh yes, very good.
देखिए आप इसको, मैं सच में बार बार आपसे कह रहा हूँ कि आप उसे देखिए, इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपको बहुत बड़ी चीजें उनसे मिलेंगी। हर समय वो हंसती रहती हैं, हर समय हंसती रहती हैं। हँसी तो चलिए हो सकता है कि चेहरे पर आप एक्टिंग करके ले भी आए, लेकिन उनकी आवाज के खनक को महसूस कीजिए कि उनकी आवाज में किस तरीके से एक अलग ही किस्म का आत्मविश्वास है। आत्मविश्वास के साथ साथ उनकी आवाज में आपको एक उल्लास मिलेगा, डिप्रेशन नहीं, निराशा नहीं, नाराजगी नहीं, एक उत्साह। ऐसा लगता है जैसे कि कोई उत्सव उनके अंदर हमेशा हमेशा के लिए समा गया हो। और उनकी जिंदगी को आप देखेंगे तो क्या है, देखिए, अगर कोई जन्म से ही दिव्यांग हो तो अनफॉर्चुनेट स्थिति तो है, लेकिन समझा जा सकता है कि उसने अच्छी दुनिया नहीं देखी है ना, उनका अनुभव नहीं किया जो अंततः हो सकता था। लेकिन एक ऐसा दिव्यांग जिसने अपनी जिंदगी के लगभग चौदह पंद्रह साल बहुत अच्छे रूप में गुजारे हों, स्वस्थ रूप में गुजारे हों, और अचानक जिंदगी में एक ऐसी दुर्घटना घट जाए कि वो दिव्यांग में शामिल हो जाए, और उस भी एक ऐसी दिव्यांगता कि आँखों की रोशनी चली जाए। जैसे ही आँखों की रोशनी जाती है, हम क्या रह जाते हैं, हमारे सामने पूरी दुनिया अंधकार में डूबी हुई मालूम पड़ने लगती है। ऐसा लगता है जैसे कि पूरी प्रकृति में किसी ने गाढ़ी स्याही छिड़क दी हो और सब कुछ काला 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 काला, रंग गायब हो गए हैं, लोगों के चेहरे गायब हो गए हैं, सुंदरता गायब हो गई है, अक्षर गायब हो गए हैं, ना आप पढ़ सकते हैं। और चलिए इस पढ़ने लिखने की बात तो छोड़िए, आप बिल्कुल दूसरे पर अवलंबित हो गए हैं, अपने दम पर एक कदम भी चल पाने का साहस नहीं जुटा पा रहे क्योंकि कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा है। सोच करके देखिए कि ऐसी जिंदगी जी रहा हो जो व्यक्ति, और हिमानी ऐसी ही जिंदगी जी रही है। शुरू में स्वस्थ थी, बहुत अच्छी थी, लेकिन अचानक दुर्घटना घटती है और इस तरह की जिंदगी में वो प्रवेश कर जाती है। और इसके बाद भी अपने अंदर के इस उत्सव को इतना बचा कर रखना, इतने शानदार तरीके से जीवन जीना, ज्ञान का इतना जबरदस्त भंडार अपने अंदर समाहित कर लेना, दोस्तों अगर यह आश्चर्य नहीं है तो फिर आश्चर्य क्या है। मैं इसके बारे में ज्यादा कहने नहीं जा रहा हूं। मैंने इसके कुछ कोण, कुछ डायमेंशंस आपके सामने रखे हैं और मैं चाहूंगा कि डेफिनेटली आप थोड़ा सा यह काम करें, आपको ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, आपको इसमें वक्त लगाना ही चाहिए। दोस्तों आज बस इतना ही, नमस्कार।